सुप्रभात बच्चों, आज हम झांसी कविता की चर्चा करेंगे, जिसकी कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान है। मैं ओम प्रकाश गोस्वामी, केन्द्रीय विद्यालय मुजफ्फरनगर प्रथम पाली। कवयित्री परिचय, इनका जन्म 16 अगस्त 1904 इलाहाबाद को हुआ था सुभद्रा कुमारी चौहान का, और निधन 15 फरवरी 1948, तैंतालीस वर्ष की उम्र में ये स्वर्गवास हो गया था इनका। इन्होंने कहानी संग्रह बिखरे मोती, उन्मादिनी, सीधे साधे चित्र, कविता संग्रह इनका मुकुल, त्रिधारा, झांसी की रानी जो कविता है वह इनका जो काव्य संग्रह है मुकुल, उसमें संग्रहित है, संकलित की गई है। झांसी की रानी कविता में कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा उनकी वीरता, उनके साहस का वर्णन किया गया है कि किस प्रकार बचपन में वह हथियारों से खेला करती थीं। सेना को घेरना, शिकार खेलना, किले बनाना, उनको तोड़ना, ये सब खेल खेला करती थीं। बचपन में उनकी कोई सहेली नहीं थी, केवल जो बर्छी, ढाल, कृपाण, कटारी जो युद्ध के हथियार होते हैं, उन हथियारों के साथ ही वह बचपन में खेला करती थी। कविता की बात करते हैं। सिंहासन इलुठे राजवंशों ने भ्रकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इस पद में कवयित्री ने झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के साहस और बलिदान का वर्णन करते हुए कहा है कि किस तरह उन्होंने गुलाम भारत को आज़ाद करवाने के लिए हर भारतीय के मन में चिंगारी लगा दी थी, आज़ादी की भावना पैदा कर दी थी। रानी लक्ष्मीबाई के साहस से हर भारतवासी जोश से भर उठा और सबके मन में अंग्रेज़ों को दूर भगाने की भावना पैदा होने लगी। अठारह सौ सत्तावन में उन्होंने जो तलवार उठाई थी, यानी अंग्रेज़ों के खिलाफ जंग छेड़ी थी, उससे सभी ने अपनी आज़ादी की कीमत पहचानी थी। कानपुर के नाना की मुँह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी। नाना के संग पढ़ती थी, वह नाना के संग खेली थी, बर्छी ढाल कृपाण कटारी उसकी यही सहेली थी। वीर शिवाजी की गाथाएं उसको याद जवानी थी। कानपुर के नाना साहब की वह मुँह बोली बहन थी, धर्म बहन थी, उनका नाम लक्ष्मीबाई था और पिता की वह अकेली संतान थी। वह नाना के संग ही पढ़ती थी, उन्हीं के साथ खेलती थी। बर्छी ढाल कृपाण कटारी यही उनकी सहेली थी, इन्हीं के साथ वह खेला करती थी जो युद्ध के हथियार हैं। वीर शिवाजी की गाथा मीन्स कहानियाँ उनको मुँह जवानी याद थी कि शिवाजी ने कब क्या किया था, उनकी कहानियाँ उनको पूरी तरह से याद थीं, जबान पर थीं। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी, वह स्वयं वीरता का अवतार। देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के बार। नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना खूब शिकार, सैन्य घेरना दुर्ग तेड़ना ये थे उसके प्रिय खिलवाड़। महाराष्ट्र कुलदेवी उसकी भी आराध्य भवानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। कवित्री सुभद्रा कुमारी चौहान कहती हैं कि रानी लक्ष्मीबाई एक तरह से लक्ष्मी या दुर्गा का अवतार थी, वीरता का अवतार थी लक्ष्मी और दुर्गा की तरह। उनके तलवारों के बार देखकर, उनको तलवार चलाता देख करके जो मराठे थे, जो उनके राज्य के लोग थे, वो पुलकित होते थे, प्रसन्न होते थे, खुश होते थे। नकली युद्ध लड़ना, व्यूह की रचना करना, शिकार खेलना, सेना को घेरना, किले बनाना और तोड़ना, ये उनके प्रिय खेल थे। महाराष्ट्र की कुलदेवी उनकी आराध्य देवी थी, उनकी वह भक्ति करती थी। ऐसा बुंदेलखंड के लोगों से सुना है और सुना है कि वह अंग्रेजों से मर्दों की तरह, पुरुषों की तरह लड़ी थी। हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ रानी बनाई लक्ष्मीबाई झांसी में, राजमहल में बजी बधाई खुशियाँ छाई झांसी में, सुभट बुंदेलों की वृद्धावल सी वह आई झांसी में, चित्रा ने अर्जुन को पाया शिव से मिली भवानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रानी लक्ष्मीबाई की सगाई झांसी के राजा गंगाधर राव के साथ हुई और उनकी शादी होने के बाद रानी बन करके, लक्ष्मीबाई रानी बन करके झांसी के राजमहलों में आ गई। राजमहलों में राजा गंगाधर राव और रानी लक्ष्मीबाई की शादी से सब खुश थे, चारों तरफ प्रसन्नता थी, खुशियाँ थीं और ऐसा लग रहा था जैसे वह महान वीरों की के यश की तरह, की कीर्ति की तरह वह झांसी में आई थी। और राजा गंगाधर राव और रानी लक्ष्मीबाई की जोड़ी वैसी ही सुंदर लग रही थी जैसे चित्रा और अर्जुन की जोड़ी, शिव और पार्वती की जोड़ी की तरह उनकी जोड़ी सुंदर लग रही थी। ऐसा बुंदेलखंड के लोगों से सुनाएँ और सुनाएँ कि वह अंग्रेजों से मर्दों की तरह, पुरुषों की तरह युद्ध में लड़ी थी। उदित हुआ सौभाग्य मुदित महलों में उजियाली छाई, किंतु कालगत चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। तीर चलाने वाले कर में उसे चूड़ियां कब भाई, रानी विधवा हुई हाय विधि को भी नहीं दया आई। निसंतान मरे राजा जी रानी सुख समानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। दोनों की शादी, राजा गंगाधर राव और झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की शादी से चारों तरफ खुशियां थीं, सब प्रसन्न थे, सब खुश थे। लेकिन काल की गति, समय का चक्र, क्या हुआ? राजा गंगाधर राव अकाल मृत्यु को प्राप्त हो गए, अचानक मृत्यु को प्राप्त हो गए किसी लंबी बीमारी के चलते।
जिन हाथों में उन्होंने चूड़ियाँ पहनी थी, वो बचपन में उन हाथों से तलवार चलाया करती थी, कभी चूड़ियाँ नहीं पहनती थी। लेकिन अब रानी विधवा होने के कारण, पति के देहांत के कारण उन्होंने चूड़ियों की जगह पर हाथों में तलवार उठा ली। जब राजा गंगाधर राव का निधन हुआ, तब उनके कोई संतान नहीं थी। जो दो बच्चे थे, वो ऐसा बताया जाता है कि वो उन्होंने गोद लिए थे, उनके अपने नहीं थे। ऐसा बुंदेलखंड के लोगों से सुना है और सुना है कि वह अंग्रेज़ों से मर्दों की तरह, पुरुषों की तरह युद्ध में लड़ी थी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। बच्चे यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। ठीक है बच्चों, यदि पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।